Hello guys, welcome back. Guys, आज के इस वीडियो पे हम सही पे का मिनी एटीएम डिवाइस को अनबॉक्स करेंगे और इससे जुड़ी ढेर सारी जानकारी जानेंगे। तो चलिए बिना समय गंवाए अनबॉक्सिंग स्टार्ट करते हैं। तो गाइस, यह रहा वह छोटा सा बॉक्स जिसमें मिनी एटीएम डिवाइस पैक है, जिस डिवाइस का मॉडल नंबर डी एक सौ अस्सी है और इसमें यह फैसिलिटी अवेलेबल है, यहाँ पर दिखाई गई हैं। इस मशीन पे आप debit card, credit card, prepaid card, loyalty card, ये सभी कार्ड इस मशीन पे स्वीप करके पेमेंट कस्टमर से ले सकते हैं। और इसमें कोई सिम कार्ड नहीं डलता है, यह आपके मोबाइल फ़ोन से ब्लूटूथ के माध्यम से जुड़ जाता है और सारा काम आपके फ़ोन से डाटा से ही चलता रहता है। यह मशीन एक तरह से सिर्फ कार्ड स्वीप करने के लिए ही है, बाकी काम मोबाइल से ही हो जाते हैं। और यहाँ पर एक छोटी सी एलईडी लाइट दी गई है जो चार्जिंग के दौरान रेड कलर की जलती हुई दिखाई देती है और फुल चार्ज होने के बाद यह ग्रीन हो जाती है। और इसके अंदर बैटरी का भी आइकन होता है जो इसे देखकर भी हमें पता चलता रहता है कि अभी हमारे डिवाइस पे बैटरी कितनी है। और इस स्क्रीन के ऊपर चार कलर की एलईडी लाइट लगी हुई हैं जो चार कलर के माध्यम से आपको इंडिकेट करती हैं कि आपका डिवाइस किस स्थिति पर है। जैसे कि वायरलेस से जुड़ेगा तो ब्लू लाइट जलेगी और जब पेमेंट सक्सेसफुल हो जाएगी तब यह ग्रीन लाइट जलेगी। और पीली लाइट का मतलब यह है कि आपकी पेमेंट अंडर प्रोसेस है और रेड लाइट का मतलब आपकी पेमेंट किसी कारणवश कैंसिल कर दी गई है। तो आप इन एलईडी लाइट से यह सब जान सकते हैं। और यहाँ पीछे बॉक्स पे कुछ खास काम का नहीं है, यहाँ पर मैन्युफैक्चर फैक्ट्री का एड्रेस दिया हुआ है कि यह डिवाइस कहाँ पे बनी हुई है। यह डिवाइस चाइनीज है और यह एड्रेस चाइना का ही कंपनी का है। तो चलिए मैं इसे फाइनली बाहर निकालता हूँ और इसके अंदर क्या-क्या है वह मैं आपको दिखा देता हूँ। यह मैंने इसे बाहर निकाल लिया है और अब आप देख सकते हैं। तो आप देख पा रहे होंगे यह डिवाइस कितना छोटा और कितना प्यारा है। और इसके साथ हमें दी गई है एक डेटा केबल जो इसे चार्ज करने के काम में आती है। आप इसे अपने यूएसबी चार्जर से जोड़कर चार्ज कर सकते हैं। इसका बैटरी बैकअप काफ़ी अच्छा है जो एक बार के चार्ज से दो तीन दिन चलता है। और मुझे यह डिवाइस की फिनिशिंग काफ़ी पसंद आई और इसकी जो साइड बॉडी है वह सिल्वर की है जो देखने में काफ़ी सुंदर दिख रही है।
और इसके ऊपर है स्विच ऑन ऑफ करने वाली बटन, जिसे कुछ सेकंड दबाए रखने पे डिवाइस ऑन हो जाता है और कुछ देर दबाए रखने से ऑफ हो जाता है। और डिवाइस के ऊपर साइड कार्ड स्वीप करने के लिए यह कट दिया हुआ है, जो पेमेंट के दौरान इस पे कार्ड को स्वीप करना होता है और पेमेंट हमारी कंप्लीट हो जाती है। और यह तो रहा कार्ड स्वीप करने के लिए, लेकिन इस डिवाइस के साइड पे कार्ड को लगाने वाली जगह भी दी गई है, जो आप कार्ड लगाकर या स्वीप करके पेमेंट ले सकते हैं। अगर चिप वाला कार्ड है तो कार्ड को लगाकर पेमेंट लेना है, अदरवाइज कार्ड को स्वीप करके पेमेंट लेना है। और इसके साइड पे है चार्जर कनेक्टर, जिसे आप दी गई केबल से लगाकर चार्ज कर सकते हैं। तो चलिए मैं इसे अपने चार्जर से जोड़कर चार्ज करके देखते हैं कि यह कैसे ऑन होता है। तो यह मैंने इसे चार्जर केबल को चार्जर से जोड़ दिया है और इस डिवाइस पे भी लगा दिया है और अब आप देख सकते हैं चार्ज हो रहा है, यहाँ रेड लाइट जल रही है। तो गाइस यह काफ़ी प्यारा डिवाइस है जिसे हम माइक्रो एटीएम भी कहते हैं और यह आजकल हर दुकान में लगभग लगभग देखने को मिल जाता है। तो चलिए इसको इस्तेमाल कैसे करना है वह भी थोड़ा जान लेते हैं और फिर यह भी जानेंगे कि डिवाइस कैसे ऑर्डर करें और डिवाइस लेने का चार्ज कितना लगता है। तो गाइस जैसे कि मैंने बताया था, ब्लूटूथ के माध्यम से आपके फ़ोन से जुड़ जाता है और जब कार्ड स्वीप करने की बारी आती है तब हमें डिवाइस पे स्वीप करना होता है। अगर चिप कार्ड है तो साइड पे लगाना होता है, नहीं तो बिना चिप वाले कार्ड को ऊपर दिए गए खांचे पे स्वीप करना होता है। तो गाइस अब जान लेते हैं यह डिवाइस कितने का आता है और इसे कैसे ऑर्डर किया जाता है। तो गाइस इसे ऑर्डर करना बहुत आसान है। इसे ऑर्डर करने के लिए सही पे नाम का एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना है, जिसकी लिंक हमने अपने डिस्क्रिप्शन पे दिया हुआ है। और डाउनलोड होने के बाद इसे जब आप पहली बार स्टार्ट करेंगे तो रजिस्ट्रेशन करने को कहेगा, तो आपको इसमें वह सारी डिटेल्स भर देना है जो यह मांग रहा है। उसके बाद आपके दिए गए एड्रेस पे कंपनी की तरफ से एक डिस्ट्रीब्यूटर आएगा और आपको यह डिवाइस आपके नाम पे रजिस्टर्ड कर देगा। और इस डिवाइस का चार्ज आप चाहें तो ऑनलाइन कर सकते हैं, नहीं तो डिस्ट्रीब्यूटर के हाथ पे भी दे सकते हैं। मैंने इस डिवाइस की पेमेंट पैंतीस सौ किया हुआ है, जिसमें मुझे सही पे पर आधार विड्रॉल और यह मिनी एटीएम की सुविधा दी गई है। वैसे आपको और भी बहुत सारी सुविधाएं एप्लीकेशन के अंदर मिल जाती हैं जो हर कंपनी यह सुविधा देती है, जैसे कि रिचार्ज और bill payment, money transfer, bus ticket, train ticket वगैरह वगैरह। तो मैंने यह डिवाइस से जुड़ी हुई तमाम जानकारी आपको बता दिया है जो मुझे ज़रूरी लगा, और अगर आपको फिर भी कोई डाउट है तो हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो चलिए वीडियो को समाप्त करते हैं और फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। तब तक के लिए take care and bye bye.